Hi everyone, welcome back to Infinity Lectures. आज के वीडियो में हम बात करेंगे, आज का टॉपिक है BJMC Bachelor of Journalism and mass communication. तो चलिए शुरू करते हैं। Bachelor of Journalism and mass communication that means BJMC course, ये बेसिकली तीन साल का अंडर ग्रेजुएट बैचलर्स डिग्री है। जो लोग जर्नलिज्म में जाना चाहते हैं, जो लोग मीडिया इंडस्ट्री को ज्वाइन करना चाहते हैं, uh, वो इस कोर्स को कर सकते हैं, bjmc course को कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे कोर्सेस होते हैं इस फील्ड से रिलेटेड, लाइक BMM, जिस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, तो वो भी आप देख सकते हो। बट ये वीडियो पहले देख लीजिए, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी और आई बटन में भी आपको मिल जाएगा, तो वो आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिए। तो Bachelor of Journalism and mass communication के बारे में अगर हम बात करें, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि Eligibility Criteria क्या है कि आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हो, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से हो, मिनिमम आपके 50 टू 60 परसेंटेज होनी चाहिए। मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ ये डिमांड रखती है कि आपके 50 अबव होनी चाहिए, 50 परसेंटेज अबव होनी चाहिए। uh, कुछ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस होंगे जहाँ पे आपको 45 परसेंटेज uh, या 45 अबव परसेंटेज पे एडमिशन ले लेती है, ठीक है। Admission process की अगर हम बात करें तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ एज लिमिट, हाँ 17 इयर्स के बाद ही आप एडमिशन ले सकते हो, तो आपकी जो एज है वो 17 इयर्स अबव होनी चाहिए। एडमिशन की बात करें तो इसके लिए आप Entrance Exam दे सकते हो और बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ अपना खुद का Entrance Exam कंडक्ट कराती है। तो Entrance Exam में आपको अच्छा स्कोर करना होगा, उस एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा और इसके बाद कुछ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस पर्सनल इंटरव्यू कंडक्ट कराती है या फिर ग्रुप डिस्कशन, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में डायरेक्ट जैसे आप Entrance Exam क्लियर कर लेते हो उसके बाद काउंसलिंग होती है, उसके बाद एडमिशन हो सकता है, ठीक है। एंड कुछ यूनिवर्सिटी एंड कॉलेजेस ऐसे हैं जो डायरेक्ट बेसिस पे एडमिशन लेती है, ठीक है, जिसमें शायद मेरिट बेसिस हो सकता है या फिर डायरेक्टली एडमिशन ले सकती है। कुछ परसेंटेज का क्राइटेरिया होता है तो वो आपको फुलफिल करना होता है। चलिए Entrance Exam की बात कर रहे थे तो ज़ेवियर इंस्टीट्यूट जो है आपका Entrance Exam कंडक्ट कराती है, ठीक है। इसके अलावा दिल्ली यूनिवर्सिटी अपना खुद का Entrance Exam कंडक्ट कराती है। IPU, CET, Asian College of Journalism entrance exam, तो ये कुछ ऐसे Entrance Exam है जो bjmc course के लिए कंडक्ट कराए जाते हैं। लेकिन इसके अलावा भी आ, और भी एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं जो मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया, ठीक है। तो चलिए हम फ़ी की बात करते हैं। अगर आप BJMC course करना चाहते हो तो इसका टोटल Course Fee क्या होगा? आ, कम से कम अगर हम बात करें तो डेढ़ लाख तक जा सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा तीन लाख तक हो सकता है। Bachelor of Journalism and mass communication course में classroom lectures and practical trainings दोनों ही इक्वली प्रोवाइड की जाती है। गाइस, mass communication का मतलब क्या होता है? uh, इसका मतलब होता है कि uh, कोई भी इंफॉर्मेशन बहुत सारे लोगों तक पहुंचाना। It means transmission और exchange of information to a wide range of people. अगर uh, mass media की बात करें तो जर्नलिज्म बेसिकली mass media का पार्ट है and mass media mass communication का पार्ट है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से स्किल्स रिक्वायर्ड है इस कोर्स को करने के लिए। सबसे पहला जो है वो है जनरल नॉलेज। आपकी जनरल नॉलेज बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए अगर आप इस फील्ड में एग्जिस्ट करना चाहते हो तो। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन स्किल। कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए अगर आपको जर्नलिस्ट बनना है। और भी बहुत सारे फील्ड्स है जिसमें वर्क करती है, ठीक है। इसके अलावा आपकी जो कन्विंसिंग पावर है वो भी अच्छी होनी चाहिए। कन्विंसिंग पावर इसलिए कह रही हूँ क्योंकि uh, ये डिबेट्स में बहुत काम आता है, ठीक है। कंटेंट राइटर बनने के लिए आपको आ, आपकी जो राइटिंग स्किल है वो अच्छी होनी चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो स्टोरी टेलिंग में काफ़ी इंटरेस्टेड होते हैं। इसके अलावा web content, audio video, blogging में इंटरेस्टेड होता है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जिनके इंट्रैक्शन पावर बहुत अच्छी होती है, जो इजीली किसी से इंटरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो वो सारे स्टूडेंट इसको उसको ज़रूर परस्यू कीजिए अगर आपको इस फील्ड में जाना है तो, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि कौन कौन से कॉलेजेस है जो bachelor of journalism and mass communication course को ऑफर करती है। Vivekananda institute of professional studies Delhi में है and institute of management studies Noida, national institute of mass communication and journalism जो कि अहमदाबाद में, ये भी आपको BJMC course ऑफर करती है। जयपुर नेशनल यूनिवर्सिटी जो कि जयपुर में है, IIM international institute of mass media ये भी दिल्ली में है। चलिए देखते हैं career prospects and job profiles क्या है BJMC course को करने के बाद। तो basically bachelor of journalism and mass communication complete करते हो तो आप या तो गवर्नमेंट जॉब कर सकते हो या तो प्राइवेट जॉब कर सकते हो, दोनों में ही बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ गिवन है। इसके अलावा आप हायर स्टडीज़ कर सकते हो, ठीक है। आ, बहुत सारे broadcast companies, advertising agencies, news agencies, ठीक है, रिलेशन फर्म्स जो होती हैं, ठीक है। इसके अलावा newspapers, magazines, TV channels, ठीक है, ये सारे ऐसे कंपनीज है, ठीक है, ऐसे सेक्टर है जो आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करती है, आपको ऑफर करती है, ठीक है। तो आप इन सब फील्ड में जा सकते हो। आ, इसके अलावा सिनेमा में भी आप जा सकते हो, फिल्म इंडस्ट्रीज़ में भी आपके लिए काफ़ी सारे Jobs अवेलेबल है, ठीक है। अगर हम जॉब प्रोफाइल्स की बात करें तो जैसे ही आप BJMC कंप्लीट करते हो तो आप जर्नलिस्ट के पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आप एंकर बन सकते हो, एडिटर के पोस्ट के लिए जा सकते हो, कंटेंट राइटर, फोटोग्राफर, प्रोड्यूसर बन सकते हो, मैनेजर बन सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारे पोस्ट है, बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है। अगर आप bachelor of journalism and mass communication course करते हो, ज़रूरी नहीं आप BJMC course करो, इसके अलावा भी कोर्सेज होते हैं जो जर्नलिज्म में होते हैं और mass communication का अलग अलग कोर्स होता है, ठीक है। कंबाइंड कोर्स भी आप करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा जैसे मैंने बैचलर ऑफ mass media मैंने ऑलरेडी बताया, उस पर मैंने वीडियो बनाया, तो वो आप चेकआउट कर लीजिए, ठीक है। तो अगर हम हायर स्टडीज़ की बात करें तो आप BJMC course को करने के बाद आप MA in journalism and mass communication कर सकते हो या फिर आप MA in mass communication कर सकते हो। इसके अलावा आप एमएससी कर सकते हो mass communication में एंड आप एमबीए कर सकते हो रिस्पेक्टिव फील्ड में। तो ये कुछ ऐसे ऑप्शन है जो आप bachelor of journalism and mass communication को करने के बाद परस्यू कर सकते हो। अब हम बात करते हैं कि Salary Salary पैकेज कितनी होगी। सोशल मीडिया मैनेजर की जो एनुअल Salary होती है वो अराउंड फाइव लाख सेवेंटी थाउजेंड तक होती है, ठीक है। और इनका मेन वर्क होता है कि अपनी कंपनी को डिफरेंट चैनल्स पे रिप्रेजेंट करना, ठीक है। नेक्स्ट है असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट, इनकी Salary बहुत ज़्यादा हाई होती है, तो अराउंड ट्वेंटी लाख तक हो सकती है। इनका जो मेन वर्क होता है ये बेसिकली ये हाई लेवल के मैनेजमेंट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है कंटेंट मार्केटिंग मैनेजर, इनकी Salary होती है टेन लैक्स, ठीक है, टेन लैक्स अप्रॉक्स। नेक्स्ट है junior copywriter. Junior copywriter senior copywriter के अंडर आते हैं और ये डिफरेंट सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो इनकी जो Salary है वो थ्री लैक्स अप्रॉक्स है। नेक्स्ट है रिपोर्टर, इनका जो काम काम होता है ये बेसिकली रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है, आ, चाहे वो लीगल और इलीगल इन्फॉर्मेशन हो वो कलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इनकी जो Salary है वो थ्री लैक्स तक ही होती है।